जी हाँ, सभी को नमस्कार। नासुला नॉलेज यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं क्यों भरूं सेट के फॉर्म, मुझे क्या जरूरत है? फिर भर लेंगे जब जरूरत होगी। अगले एक साल तो मैंने भर्ती ही ना देखनी, सीधे ही फार्म भरांगे अप्पा। तो देखो, ये जो सारी बातें हैं ना, ये लागू नहीं होती है। सेट कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो हरियाणा गवर्नमेंट ने अभी अप्रूव किया है, लागू कर दिया है, तो इसको तो जो भी कैंडिडेट चाहता है कि मुझे आगामी भविष्य में जो नई भर्तियां निकलेगी उनमें अप्लाई करना है, तो सेट को तो क्लियर करना ही पड़ेगा। ग्रुप सी और ग्रुप डी के लिए लागू है ये, ठीक है। तो ये सब है क्या, ये सेट पूरी बीमारी क्या है, आज इसको हल्का सा दो चार मिनट में जान लेते हैं, सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। Okay, SET HSSC OTR SET online form. OTR मतलब वन टाइम रजिस्ट्रेशन, एक बार ही इसका रजिस्ट्रेशन होगा। ये 12 जनवरी से 2021 से लागू हो चुका है और 31 मार्च 2021 तक इसका एप्लीकेशन चलते रहेगा, यानी कि 31 मार्च तक आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसकी फीस क्या है? पांच सौ रुपए फीस है इसकी जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए, और एससी बीसी के लिए ढाई सौ रुपए इसकी फीस है, जो कि ऑनलाइन इसकी पेमेंट करनी पड़ेगी। एज लिमिट पूरी पूरी आपको जानकारी इसके बारे में देंगे, कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए वो आप एक बार देख सकते हैं। Post name HSSC group C और ग्रुप डी की जो पोस्ट है उसके लिए लागू है। Qualification tenth plus two UG PG diploma जो भी है वो क्वालिफिकेशन उस पोस्ट के हिसाब से सेट हो जाएगी। अप्लाई मोड किस हिसाब से इसको अप्लाई करना है, ऑनलाइन अप्लाई होगा इसके लिए। एज 18 से बयालीस, पोस्ट ग्रुप सी और ग्रुप डी की पोस्ट है। वैलिड तीन साल के लिए। ये एक बात देखने वाली है, जो भी कैंडिडेट एक बार सेट कॉमन एंट्रेंस टेस्ट को क्लियर कर देता है वो तीन साल के लिए क्वालिफाई हो जाता है किसी भी सी और डी ग्रुप की जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए। जैसे ही कोई भी जॉब निकलती है वो तुरंत अप्लाई कर सकता है। ओके, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट, सबसे पहले फैमिली आईडी यानी कि परिवार पहचान पत्र पीपीपी, वो तो रिक्वायरमेंट है ही। उसके बाद में आता है tenth plus two UG PG DMC, caste certificate, disability certificate, photo, signature, socio economic criteria, ये सब चाहिए। ओके, अब जान लेते हैं इसके बारे में विस्तार से। विस्तार से नहीं, अगर हम नहीं जानेंगे इसके बारे में तो बहुत सारे डाउट बने रहेंगे, तो उनको ही आज क्लियर करना है। What is Haryana SET, Haryana common entrance test क्या है? देखिए दोस्तों, आपने हरियाणा एसएससी के विभिन्न पदों के पर फॉर्म भरा होगा, वे अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग परीक्षा भी दी होगी। अब यह समझ लीजिए कि आपको आगे से उन सब पदों के लिए, जैसे ग्राम सचिव, पटवारी, क्लर्क, स्टेनो, डी ग्रुप आदि के लिए अलग अलग परीक्षा नहीं देनी होगी। ना ही अलग अलग फॉर्म भरना होगा, ना ही अलग अलग फॉर्म के लिए अलग अलग चार्जेस देने होंगे। भाई इसी में एक बार देना ढाई सौ या पाँच सौ रुपए, जैसी भी हमारी कास्ट है उस हिसाब से। उसके बाद में कोई चार्जेस नहीं है। नेक्स्ट, हरियाणा सरकार या बोर्डो निगमों की ग्रुप सी और ग्रुप डी की सरकारी नौकरी और शिक्षा विभाग की गैर राजपत्रित पदों के लिए जो आवेदन, जो उम्मीदवार आवेदन करना चाहते हैं, उन सभी को एक बार हरियाणा सेट पोर्टल पर पंजीकरण करना ही होगा। यानी कि आपको सेट का ऑनलाइन फॉर्म भरना ही होगा। ठीक है? एवं एक कॉमन परीक्षा, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो आपको बताया है, वो देनी होगी। उसके आधार पे हरियाणा में ग्रुप सी और ग्रुप डी सरकारी नौकरियों में भर्ती होगी। यह कुछ भाई देखने में ऐसा है जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में सी टेट होता है और हरियाणा में एच टेट होता है। टेट का मतलब होता है टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट। दो एच टेट होते हैं जो पीआरटी की कई सालों से वैकेंसी निकली है, बंदे रो रहे हैं, ठीक है, वो बात अलग। चलो, तो उसी के हिसाब से एक बार एच टेट क्लियर कर लिया तो पहले होता था पांच साल के लिए वैलिड, अभी गवर्नमेंट ने कर दिया है सात साल के लिए वैलिड, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कर दिया है लाइफ टाइम। तो यह है सेट, यह है कॉमन एंट्रेंस टेस्ट, इसको एक बार क्लियर कर लिया तो तीन साल के लिए आप कोई भी फॉर्म फिलअप कर सकते हो। ओके, आगे देखते हैं हरियाणा सेट परीक्षा कब होगी। देखो, हरियाणा सेट परीक्षा साल 2021 से ही शुरू हो जाएगी और हर साल कम से कम एक बार हरियाणा सेट का पेपर जरूर होगा। वह आगे भी साल में एक से ज्यादा बार भी हो सकता है। देखो, अभी तो गवर्नमेंट ने बोला है कि साल में एक बार होगा, भविष्य में ये दो बार भी हो सकता है। हरियाणा सेट के लिए आवेदन कब से शुरू है? भाई हरियाणा सेट के लिए जो हरियाणा सरकार एचएसएससी के माध्यम से एक पोर्टल लॉन्च कर दिया है। उस पोर्टल का क्या है? वन टाइम रजिस्ट्रेशन पोर्टल है उसका नाम। 12 जनवरी से जिसके माध्यम से हरियाणा सेट के लिए आवेदन शुरू हो चुका है और अभी फरवरी चल रही है भाइयों, ठीक है। हरियाणा सेट के लिए आवेदन कैसे होगा, अगला पॉइंट है। तो हरियाणा सेट के लिए आवेदन करने के लिए आपके पास हरियाणा परिवार पहचान पत्र यानी कि फैमिली आईडी होना अनिवार्य है। हरियाणा सेट 2021 के लिए आवेदन करते समय आपको वन टाइम पंजीकरण यानी कि one time registration, Haryana SET registration जिसका नाम है, वो करना होगा भाई, जिसमें सभी दस्तावेज जो आपके डॉक्यूमेंट है, सामाजिक आर्थिक मापदंड है, कैटेगरी है, वो सब के सब उसमें अपलोड हो जाएंगे। नेक्स्ट, योग्यता। भाई हरियाणा सेट के लिए योग्यता क्या है? देखो, इस साल दसवीं और जो बारहवीं बारहवीं की जो परीक्षा में छात्र बैठने वाले हैं ना, वो भी फिलअप कर सकते हैं। जो अभी देखो फरवरी में है, अभी एग्जाम होने मई में, वो भी फिलअप कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि सेट का एग्जाम कब होगा? ये तो जून जुलाई में है। और दसवीं और बारहवीं का एग्जाम कब है? ये मई में है, तो तब तक तो रिजल्ट भी आ जाएगा, इसलिए अप्लाई कर सकते हैं सेट के लिए। ओके, रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है जिसको भी भविष्य में सरकारी नौकरी की चाहत है।
हरियाणा सेट के लिए उम्र की योग्यता पहले के हिसाब से ही रहेगी और कैटेगरी के हिसाब से उम्र में छूट भी दी जाएगी। इसमें देखिए, जनरल कैटेगरी के लिए बयालीस साल S C B C E S M EWS family जो फीमेल्स है, वो फोर्टी सेवन इसमें दिखाई गई है। अभी शैक्षणिक योग्यता, भाई ग्रुप डी की जितनी भी वैकेंसी निकलेगी ना, दसवीं पास चाहिए भाई। और भाई उसके बाद ग्रुप सी की जो वैकेंसी होगी ना, उसमें प्लस टू या ग्रेजुएशन के हिसाब से जैसे वो मांगेंगे, आपको दिखाना होगा, देना होगा, उस हिसाब से जॉब में जाएँगे। ओके, लेकिन रजिस्ट्रेशन तो प्लस टू के हिसाब से हो रहा है। आप अपने डॉक्यूमेंट अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है तो अपलोड कराओ, आपने आपने एमए कर रखी है तो अपलोड कराओ, आपने बीएड कर रखी है तो अपलोड कराओ, ठीक है, ताकि गवर्नमेंट को पता चल जाएगा आपने के पास कौन कौन सी सर्टिफिकेट है, कौन से डिप्लोमा है। ओके, नेक्स्ट, हरियाणा सेट आवेदन फ़ीस कितनी होगी, यानी कि आवेदन करने के लिए फ़ीस क्या है। देखो S C B C E W S category के लिए पंजीकरण के लिए ढाई सौ रुपए और अन्य कैटेगरी जो जनरल बोलते हैं उसके लिए होगी पांच सौ रुपए, जो कि सिर्फ़ एक बार एक सेट परीक्षा के लिए देनी होगी। एक बार आपने दे दी सेट की परीक्षा, ओके, तीन साल के लिए तसल्ली, लेकिन इस तीन साल में अगर किसी जॉब पे लग जाते हो ना आप, तो आपको फिर किसी अन्य जॉब के लिए दोबारा सेट फिलअप करना होगा, दोबारा सेट का एग्ज़ाम देना होगा, दोबारा एग्ज़ाम पास करना होगा। एक बार जॉब लेने के बाद फिर दोबारा सेट का देना होगा अगर दूसरी जॉब की चाहत है तो, वरना अगर जॉब नहीं लगी है ना तो तीन साल के लिए इसी सेट से काम चलेगा। नेक्स्ट, हरियाणा सेट स्कोर कितने दिन तक मान्य है? तो ये तो पहले ही बता दिया भाई, तीन साल तक के लिए मान्य है। ओके, अगला पॉइंट, हरियाणा सेट परीक्षा कितनी बार दे सकते हैं? भाई जितनी बार चाहे उतनी बार दो, हर बार दो, अच्छे नंबर लाओ, अपने स्कोर बढ़ाओ, नंबर जिस हिसाब से बढ़ेंगे उसी हिसाब से गवर्नमेंट उठाएगी ऊपर से, ठीक है ना। नेक्स्ट, हरियाणा सेट की के बाद भर्ती कैसे होगी? हाँ, ये पॉइंट देखो, जब भी हरियाणा कर्मचारी आयोग यानी कि H S S C group C और ग्रुप डी के पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू करेगा, तब आयोग जो है ना सेट स्कोर के आधार पर पात्र उम्मीदवारों को सूचित करेगा कि भाई आप जो ऊपर वाले हैं ना, सबसे ज़्यादा नंबर वाले, भाई ये लोग हैं, आ जाइए, ठीक है। यह आयोग तय करेगा कि सेट स्कोर के आधार पर चयन करना है, यह आयोग की, के ऊपर है भाई कि वो सेट जो है ना उसी के हिसाब से सिलेक्शन कर लेना है, या फिर ग्रुप डी पदों की भर्ती के लिए सेट स्कोर के आधार पर भर्ती करनी है, या फिर अलग से ग्रुप सी, मान लो भाई ग्रुप डी के लिए तो हो जाएगी भर्ती उसी सेट के स्कोर से, लेकिन ग्रुप सी की जो भर्ती होगी ना उसका पूरा निर्णय एचएससी करेगी कि भाई जो सेट है उसके स्कोर पे लेना है बंदों को, या उनका एक और एग्ज़ाम कराना है। ये निर्भर किस पे करेगा? चयन आयोग पर। ओके, नेक्स्ट, अधिकतम 50 पदों तक वैकेंसी के लिए आयोग कुल पदों का पाँच गुना, यानी कि मान लो 50 वैकेंसी निकल गई, ठीक है, तो भाई क्या करेंगे, सेट के अंदर से जिसने सेट क्वालिफाई किया ना, ढाई सौ बंदे बुला लेंगे, ठीक है, उनके डॉक्यूमेंट चेक होंगे, उनके मेडिकल फिजिकल जो भी कुछ है, फिजिकल जैसा भी कुछ होगा उस हिसाब से बंदे का सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। कहीं डिसेबल्ड तो नहीं है, उसने डॉक्यूमेंट में भरा था फिट फोर, लेकिन यहाँ डिसेबल्ड टूटा फूटा है, कहीं उसने डॉक्यूमेंट में भरा था प्लस टू, यहाँ तो उसे एट्थ पास है, तो इस हिसाब से पाँच गुना बंदे बुलाए जाते हैं। ओके, और अगर पचास से ज्यादा वैकेंसी है तो भाई तीन गुना उम्मीदवारों को सेट के स्कोर के आधार पर बुलाया जाएगा, ठीक है। अगर कट ऑफ पर एक से ज्यादा उम्मीदवार पात्र होंगे तो उन सबको बुलाया जाएगा। मान लो भाई पचास नंबर वाले तक बुला लिया, सैंतालीस नंबर वाले तक बुला लिया, तो सैंतालीस पे जितने भी बंदे हैं ना सभी को बुलाया जाएगा। ये नहीं है कि भाई सैंतालीस के ऊपर के दस ले लिए, नीचे वाले पचास छोड़ दिए, नो, ए टू जेड सैंतालीस वाले आएँगे, चाहे हो जाए कितने भी कैंडिडेट। फिर उनमें से सिलेक्शन होगा एज के हिसाब से, डॉक्यूमेंट के हिसाब से। ओके, नेक्स्ट, सामाजिक आर्थिक व अनुभव के लिए ग्रुप सी में अधिकतम पाँच नंबर मिलेंगे। देखो पहले कितने मिलते थे, दस नंबर मिलते थे, जिसका फादर नहीं है पाँच नंबर, ठीक है, जिसके घर में जॉब नहीं है पाँच नंबर, अब वो सिस्टम खत्म। अब भाई ग्रुप सी की जो जॉब है उसके लिए पाँच ही नंबर मिलेंगे टोटल। पहले दस हो जाते थे, पाँच वो और पाँच वो, अभी टोटल पाँच ही मिलेंगे ग्रुप सी में, ठीक है। ओके, ग्रुप डी के लिए अधिकतम दस नंबर मिलेंगे। भाई ग्रुप सी में कम कर दिए, ग्रुप डी में सेम ही है, जो सीधे सेट के स्कोर में आपके जोड़ दिए जाएँगे, जो सेट का स्कोर है ना उसमें जोड़ दिए जाएँगे बस, ठीक है। ओके, सभी के सेट स्कोर वेबसाइट पर डाले जाएँगे जिससे पारदर्शिता बनी रहे। चाहे मैं एग्जाम दूँ चाहे आप एग्जाम दें, सभी के सेट के स्कोर जो है कहां डाल दिए जाएँगे, वेबसाइट वेबसाइट पर, ताकि सभी को पता चले भाई किसका कितना नंबर है। ओके, और उसी नंबर के आधार पर ही बंदों को बुलाया जाएगा। अगर कुछ आपत्ति हो तो कंप्लेंट भी की जा सकती है। अगर सबको पता है भाई ये नंबर है सभी के, तो आपत्ति होने पर कंप्लेंट भी की जा सकती है। नेक्स्ट, हरियाणा सेट सिलेबस और एग्जाम पैटर्न क्या होगा, जो कि अभी तक दिया हुआ है ना दोस्तों। देखो general awareness, reasoning, math, science, computer, English, Hindi, ये होगा सत्तर नंबर का। और भाई हरियाणा जी के होगी तीस नंबर की, जो मैं भी पढ़ाता हूं, मैं भी नहीं मैं पढ़ाता हूं भाई, अच्छे से तैयारी भी करा रहा हूं, ठीक है। ओके, अप्लाई और रजिस्ट्रेशन जो है ना स्टार्ट हो चुका है बारह जनवरी से, और लास्ट डेट आप सभी को पता है इक्कीस इकतीस मार्च है। तो हरियाणा सेट दो हज़ार इक्कीस एग्जाम डेट है ना वो गवर्नमेंट ने रखी है, लगभग जून जुलाई में एग्जाम हो सकता है। तो भाई ये जो जितने भी डाउट्स थे ना, जितनी भी बातें थी, वो आपको पूरी की पूरी मैंने आपको बता दी है। आपसे लास्ट में ये कहना चाहूंगा कि नासुला नॉलेज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करें, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलें। ओके, thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।